आज न्यू चेप्टर स्टार्ट करना था और आज जो चेप्टर हम करने वाले हैं हो है पहली बार इस चेप्टर से मिलता चुलता एक चेप्टर मा अलड़ी कल चुके हैं जिसका नाम था कैश फ्लो स्टेट्मेंट और 80% इवन मोर देन 80% इसमें वो सारी चीजें सेम एज इस कॉपी पेस्ट ही हो जाएंगी जैसे की पहले कैश फ्लो स्टेट्मेंट में हो चुकी सारे के सारे ऐकाउंट्स बनाने का तरीका उसके अंदर एजजिस्मेंट करने का तरीका इवन जो हम इसमें एजजिस्मेंट करेंगे और जिस तरीक knifeure सारी के-सारी चीजे almost cash flow statement की तरह ही होगी इसलिए चैप्टर आपके लिए बहुत ज्यादा आसान होने वाला है अब क्या है cash flow statement और fund flow statement में difference और इसके अंदर आखिर इस chapter में करना क्या होगा Previously हमने जो chapter किया था cash flow statement उसमें हम cash में होने वाले changes को एक statement में show करने की कोशिश कर रहे थी और वहाँ पे cash का मतलब था cash and cash equivalent जिसमें cash, bank और marketable securities को गिना जाता था अब जो हम chapter करने वाले है वो है fund flow statement क्या मतलब है fund flow statement का इस chapter के अंदर हम funds में होने वाले changes को एक statement में show करने वाले है मतलब fund का, fund का मतलब यहाँ पर cash थोड़ा सा बढ़ा हो जाएगा previous topic के अंदर cash के अंदर मैंने भी आपको बताया तीन चीजे ही गिनी जाती थी cash, bank and marketable securities इसके अंदर होने वाले movement को हम statement में डाले थे अब हम funds माने working capital के अंदर होने वाले changes को इस statement में डालेंगे और working capital थोड़ा सा बढ़ा एक तरह से form है fund का working capital के अंदर cash, bank, marketable securities तो आती आते है उसके अलावा सभी other current assets भी आती है like stock है, data है, prepaid expenses है ये सारी चीजे भी current assets का part होती है और जो current assets होती है वो working capital का part होती है उसके अलावा current liabilities को अगर हम less कल दे तभी हमें working capital का पता चुलता है like crater, bills, payable, outstanding expenses तो इस chapter के अंदर हम ये जो working capital means current assets में से current liabilities घटने के बाद जो net balance बचा उसमें होने वाले changes को एक statement में डाल के show करने की कोशिश करेंगे और इसका ना हो जाएगा fund flow statement क्योंकि cash और working capital काफी हद तक दोनों में similarity है, दोनों ही fast moving है, दोनों ही थोड़े समय के अंदर बदलती रहती है cash बहुत ज्यादा liquid है, funds उतने ज्यादा liquid नहीं होते, इसलिए इसमें almost सारी working करने का तरीका जो है वो similar है और पहले जैसे हम उसके अंदर operating, investing और financing equity दिखाया करते थे cash flow statement में, उसकी बजाए यहाँ पर थोड़ा सा little change होगा हम अलग-अलग statement से ये सारा काम करेंगे, पहले हम operating activities को calculate क्या करते थे cash flow statement में, अब यहाँ पर fund flow statement में हम बिलकुल वही सारा काम करेंगे, बिलकुल वही सारा काम करेंगे और calculation करेंगे funds from operation की और यह काम एक अलग statement में क्या दाएगा पहले जो cash flow statement थे उसमें आप एक ही cash flow statement बनाते थे, उसी के अंदर operating, investing और financing equity को combine करके आप दिखाते थे यहाँ पर funds from operation निकारने के लिए अलग statement रहेगी, working capital changes जो की operating equity के अंदर ही cover कर लेते थे, उसको calculate करने के लिए अलग statement होगी और बाकी investing और financing के साथ merge करके हम अलग से एक fund flow statement बनाएंगे तो यह मोटा मोटा overview है जिससे कि आपको थोड़ा सा idea लग रहा होगा कि काफे सारा काम इसके अंदर cash flow statement जैसा ही होने वाल है अब एक करके हम समझते हैं कि इसके अंदर किस तरीके से यह different different तीन statement जिसकी मैंने बात की वो बनानी होगी नमबर वन एक statement बनाएंगे हम funds from operation calculate करने के लिए नमबर टू एक statement बनाएंगे हम working capital के अंदर कितने moment हुए उसको check करने के लिए और तीसरी final हमारी statement होगी जो की होगी fund flow statement प्लेर इतनी बात जो मैंने आपको बताईए आगे अब कैसे funds from operation के लिए statement बनाई जाती है 22, 23, 24 अगर आप check करेंगे तो वहाँ पे सारे के सारे formats आपको मिल जाएंगे पहला जो format मैं discuss करने वाला हूँ है calculation of funds from operation calculate करने के लिए और इसे दो तरीके से आप calculate कर सकते हैं दोनों ही बिल्कुल एक ही जैसे concept पे based है पहला जो format है उसके अंदर आप जैसे cash flow statement में एक operating activities के अंदर information लिखते थे बिल्कुल वैसे ही format में information को लिखा गया है दूसरा एक profit and loss account के format में भी आप cash flow cash from operation जो है वो निकाल सकते हैं cash नहीं बलकि funds from operation जो है वो निकाल सकते हैं इसके लिए आप profit and loss account में थोड़ी सी adjustment करेंगे जिसके लिए नाम कर दे रहेगा adjusted profit and loss account जो कि आपको funds from operation की calculation करवाएगा सबसे पहले यह जो statement for funds from operation उसको समय लेते हैं यह आपको statement exactly cash from operation निकालने के लिए जो बनाई थी बिलकुल उसी format में और वही सारी के सारी information as it is यहाँ पर डाली गई है सिरफ कुछ एक चीज़े यहाँ पर extra ही है और वो चीज़े जो extra ही है वो है जो कि आप अलग से notes में बनाया करते थे अलग से आप एक note 1 बनाया करते जिसमें net profit after tax के बाद dividend tax और reserve की adjustment क्या करते थे बस वो note बनाने की आवशकता यहाँ पर खतम होगी और उन adjustment को भी हमने यहाँ पर funds from operation की calculation में सीधा सीधा ही use कर लिया गया क्या क्या चीज़े यहाँ पर फिर से देख लेते हैं पहले already हमने cash flow statement में यह as it is लिखा था सबसे पहले शुरुआत net profit for the year से हमारी होगी वहाँ पर आप लिखा करते थे net profit after tax यहाँ पर net profit for the year से हमारी शुरुआत होगी फिर आप चीज़े add or less करते थे जो भी non cash item आप वहाँ पर आती थी उनको यहाँ पर add करते थे non cash expense जितने भी होते थे सब को यहाँ पर add करते थे अब funds from operation में भी reality में non cash क्योंकि part of the working capital तो ही है cash खुदे ही अपने आप में working capital का part है इसलिए वो सारी के सारी चीज़े जो non cash हुआ करती थी add वो अभी भी add होंगी क्योंकि cash भी part of working capital है और हम पर working capital का ही change जानने की कोशी कर रहे है इसलिए यह सारे के सारे नाम पहले वाले ही न debenture, expense on share or debenture, loss on sale of fixate, interest paid, dividend paid यह सारे के सारे नाम cash flow statement में as it is आया करते थी कुछ नए नाम जो यहाँ पर आ गया है उनकी बात कर लेते हैं एक है transfer to reserve and tax, transfer to reserve and fund और दूसरा provision for tax, even dividend paid यह तीन नाम यहाँ पर आया है यह तीनो नाम पहले भी आते थे cash flow statement में लेकिन वो अलग से note में आते थे, उस note की requirement खतम होगी, इसलिए वो सारे adjustment सीधा सीधा यहाँ पर हो गई है, बाकि सारा काम से, फिर less, less भी जो पहले करते थे वही कर रहे हैं, profit from sale of fixate, आपको याद हो कि cash flow statement में minus करना परता था, interest, rent and dividend receive, investing act में जाके क्योंकि plus होना होता था, यहाँ पर minus करना पड़ता था, फिर यह refund of tax, transfer from reserve, और यह दो चीजे जो आगी हैं, यह सिरफ हमें अलग से note में adjust करनी पड़ती थी, अब note की requirement खतम होगी, इसलिए यहीं पर adjust कर लेंगे, और other non current item, अगर कोई भी ऐसी non current income है, यहाँ non operating income है, जिसे किसी दूसरे head के अंदर जाना होता था, obviously पहले भी उसे minus करते थे, अभी भी हम इसे minus करेंगे, और उसके बाद आपका जवाब आ जाएगा, net funds from, अगर जवाब positive में है तो लिखेंगे net funds from, और जवाब negative आ गया तो बोलेंगे lost in operations, इसके बाद फिर working capital changes का भी क काम आप cash flow statement में करते थे, यहाँ पर उस चीज को अलग से statement में बनाया जाएगा, जिसको भी थोड़ी दिर में मैं discuss करूँगा, तो फिलाल यहाँ पे हमारी पहली statement, जो कि आधी है एक तरह से operating equity of cash flow statement cover हो गया, इसी का बिलकुल एक तरह से replica ही समझ लीजे कि आपका यह adjusted profit and loss account है, जो कि funds from operation या funds lost in operation निकारने में आपकी help कर सकता है, सबसे पहले अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखे तो हमें net profit for the year चाहिए होता है, और अगर हम balance sheet में opening और closing का difference निकाले तो net profit for the year बन जाएगा, आप ordinary profit and loss appropriation या profit and loss account की तरह से शिरवात करें तो यह आपका opening balance है, और यह आपका closing balance है, तो जब closing balance minus opening balance करते हैं, तो reality में इसका difference net profit बन जाता है, तो यह एक रहसे आपको क्या show कर रहे हैं, यह show कर रहे हैं कि यहाँ पर इन दोनों का difference बन गया है, net profit, अब यह net profit, opening minus closing हमारा आ गया है, तो जो कुछ भी यहाँ पर add करना है, obviously यह सारी के सारी चीज आपको profit and loss account की debit side में डाल नी पड़ेंगी, और पहले से ही यह सारी चीज़े P&L account की debit side में ही आती है, यह सभी expense है, जो की non cash nature के है, यह non operating nature के है, ध्यान से देखने हैं, जो depreciation, goodwill, preliminary expenses, depreciation, goodwill, preliminary expenses, फिर underwriting commission, discount, expense, सारी के सारी चीज़े अगर आप check करोगे, तो बिलकुल सारी क सारी एकदम 100% यह वही है, जो कुछ आप add कर रहे थे, वो सारे के सारी चीज़े इस statement की, इस account की debit से बेंडाल सकते हैं, और जो less कर रहे हैं, देख लीजे आप यह एक, दो, तीन, चार और पांच चीज़े हमने यह आप less किये, तो क्योंकि यह add वाली side, less वाली side, reverse होनी ची bill of fixate, interest received, refund of tax, transfer from reserve, और other non-operative income, तो जो add कर रहे थे, वो debit में, और जो less कर रहे थे, वो credit में, account के format में बनाने से थोड़ा सा advantage, आपको यह लग सकते हैं, कि भी expense तो debit में होते हैं, debit में चलेगे, और income credit में होती है, तो credit में चलेगे, finally इसके अंदर, difference बचेगा, अगर difference पर आ गया, तो इसे बोलेंगे, funds lost in operation, हमारी income देखो, cover नहीं कर पा रहे है, income यहाँ पर थी, और income के अंदर कम ही आ गये, तो इसलिए यहाँ पर difference निकलेगा, तो funds lost in operation मन जाएगा, और अगर income का total बढ़ा रहा, तो यह funds from operation मन जाएगा, दोनों में से कोई एक ही figure, आपकी balancing figure निकलेगी, और most of the cases, funds from operation ही balancing figure में, credit side में ही balancing figure निकलेगी, अगर आप adjusted profit and loss account बनाते, clear है पहले इतना फर में, अब last इसके अंदर, दो statement हो रहा गया है, उनकी भी बात कर लेते हैं, एक schedule of change in working capital, जिसको की आप operating activity में बना रहे थे, दूसरा, finally funds flow statement, सबसे पहले बात कर लेते हैं, schedule of change in working capital, format आपके notes में already है, मैंने already बता दिया है, यहाँ पर उसका content मैंने लिख दिया है, बहुत ज़्यादा आसान है इसको बनाना, नाम suggest कर रहे है schedule of change in working capital, हमारी working capital में जो changes हुए, उसको यहाँ पर reflect किया जाएगा, तो working capital के सारे के सारे content को यहाँ पर लिखना होगा, और working capital में हमारी सभी current assets और current liabilities आती हैं, उन सब को यहाँ पर मैंने reflect कर दिया है, सबसे पहले आपको इस schedule के अंदर जो columns बनाने है, particulars जिसमें आप detail बताएंगे, कौन-कौन सी चीजे आपकी working capital का part है, फिर last year का amount और current year का amount, और working capital में increase भी हो सकता है, और decrease भी हो सकता है, अगर figure same है, तो न increase होगा, न decrease होगा, लेकिन figure अगर कम या ज़्यादा हो रही है, तो working capital का increase या decrease हो जाएगा, तो सबसे पहले current assets की अगर हम बात करें, तो cash है, bank है, marketable securities है, यह तीनों के तीनों cash and cash equivalent हुआ करते थे cash low statement में, वो सारे के सारी चीजे हैं फिर inventory, debtors, bills usable, outstanding income, prepared expenses और कोई भी उसके लावा current assets है, तो इस statement में आएगी, पहले last year की figure लिखेंगे, फिर current year की figure लिखेंगे, और हमें already पता है, कि अगर हमारी current assets increase होती है, तो उससे working capital भी increase होती है, आखिर हमारा formula है क्या working capital का, working capital होती है current assets minus current liabilities, तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर current assets ज्यादा हो गई, तो working capital भी ज्यादा हो जाएगी, तो जब भी आपकी current assets में increase आपको नज़र आए, जैसे 10,000 थे यहाँ पर वो 12,000 हो जाए, 10,000, फिर 12,000, तो आपको यह 2,000 rupees increase में दिखाना पड़ेगा, वैसी अगर कोई item से पहले 15, 15,000 की थी और अब घट कर 10,000 पर आजाए, asset अगर decrease हो गई तो आपको उसे decrease में दिखाना होगा, तो इस तरीके से आप सभी current assets के अंदर सबसे पहले change निकालेंगे, फिर बात शुरू होगी current liberties की, current liberties में trade, credit, bills, payable, outstanding expense, advance income और उसके लावा और भी कोई अगर आपके सामने current liberty जाती है, यहीं पर लिखेंगे, हाँ, dividend or tax यहाँ पर नहीं लिखेंगे, क्योंकि dividend or tax सीधा पहले भी और अभी भी अपनी जो final statement है, उसमें post किये जाएंगे, बाकि जितनी भी आपकी current liberties है, वो यहाँ पर आजाएंगी, अब लेबिटी के साथ लेकिन working capital पे negative impact चलता है, लेबिटी का portion हो जाएगा, उतना ज्यादा आपको minus करना पड़ेगा, और मैं जितना ज्यादा यहाँ से minus करूंगा, उतनी ही working capital मेरी down चली जाएगी, इसलिए अगर आपकी current liabilities increase हो जाएगे, तो आपसे decrease में दिखाएंगे, लैक पहले यहाँ पर 20,000 पे के crater थे, और अब जो increase 1,000 हो है, वो decrease के column में show किया जाएगा, और उसी तरीके से, यहाँ पर एक figure थी 17,000, जो घटके हो जाती है, 15,000, लैबिटी में अगर decrease हो गया, तो उसे increase में show कर दा होगा, Finally, आप net working capital निकाल सकेंगे, जो total of current assets है, उसमें से अगर total of current liabilities minus कर देंगे, तो आपको पैता चल जाएगा, net working capital का amount कितने है, और अगर यह figure पहले से कम हो गई है, तो decrease हो गई है working capital, और पहले से जादा हो गई है, तो increase है, वैसे आप यहाँ पर जो इनके final total होंगे, उसके difference ह से भी increase or decrease in working capital को easily find out कर पाएंगे, practical question के अंदर में सारी की सारी चीजें एक तरीके से ढंक से समझ पाएंगे, Finally, last, हमें बनानी होगी fund flow statement, fund flow statement में अभी तक जो कुछ भी आपने किया है, उसका आखरी final amount यहीं पर आएगा, अभी तक दो हम statement बना चुके हैं, एक funds from operation जानने की statement और दूसरा working capital को जानने की statement, उसके अलावा यह दोनों चीजें तो आएंगे, आएंगे final balance, उसके अलावा जितनी भी item आपकी investing से belong करती है, जितनी भी item आपकी financing से belong करती है, वो सारी की सारी item भी जैसे cash low statement में जाती थी, as it is वैसे ही यहाँ पर जाएंगे, अगर आप थोड़ा सा observe करें तो आपको पता चलेगा, हमने जो cash low statement की operating activity थी, उसको तोड़ के दो ही statement बनाई है, operating activity के अंदर पहली statement fund from operation के लिए, और दूसरी statement working capital changes के लिए बनाई है, operating activity cash low statement क खतम हो गई है, रह गई investing और financing वो दोनों activity यहाँ चले जाएंगे, और यहाँ पर यह जो statement है, उसमें दो side बना दी गई है, सबसे पहले sources, sources माने जहां से funds हमारा पस, पैसा हमारा पस बढ़ रहा है, दूसरा application जहां पे पैसा हमारा घट रहा है, तो अगर आप ध्यां से दे back of equity, share, redemption of debenture और repayment of loan, financing equity में minus होते थी, तो यह financing equity, कर मैं यहाँ पर mark कर दूँ, तो यह financing equity का part जो है, और cover हो गया है, उसके बाद investing equity, पैसा आता कब था, जब आपको यह asset sale करते थे तो पैसा आता था, sale of fixate, sale of investment, यह आपकी होती थी investing equity, उसके लाबा आपको interest, rent and dividend receive भी तभ होता था, जब आपने investment की होती थी, तो यह investing equity है, हाँ, उसी के अंदर अगर हम asset खरीद लेते हैं, investment खरीद लेते हैं, तो हमारा cash चला जाता था, तो वो application, application का मतलब है, पैसा जा रहा है, sources का मतलब है, पैसा आ रहा है, इसे में mark कर देता हूँ, आपको exam में ऐसा नहीं जा रहा है, sale of fixate, sale of investment में पैसा आ रहा है, फिर refund of tax हो जाए, तो पैसा आ जाएगा, उसके लावा income tax paid कर दिया, interest paid कर दिया, dividend paid कर दिया, तो पैसा चला जाएगा, और यह interest और dividend paid करना भी financing equity में ही आता था, हाँ, income tax paid operating equity में चलाता था, यहाँ पर यह जो income tax paid है, वो specifically आपका funds from fund flow statement के अंदर application में ही जाएगा, अगर मैं ध्यान से दुबारा से अगर इसके अंदर star mark लगा दूं तो बैटर हैगा, कि जो income tax की entry है, यह एक extra entry है, जो पहले operating equity में adjust हो जाती थी, जिसे कि यहाँ पे अब fund flow statement में adjust किया जा रहे, last इसके बाद अब आपके final cert, funds from operation होगर और अगर funds lost in operation हुआ है, इसका अबना पैसा आपका घटा है, application वाली side में, negative वाली side में आपको डारना पड़ेगा, last decrease and increase in working capital, इसमें student को सबसे ज़्यादा confusion रहते है, क्योंकि increase in working capital यहाँ पे नहीं है, बर्कि decrease in working capital जो है, वो पैसे को बढ़ाएगा, और अगर working capital का increase हो गया तो पैसे को घटाएगा, student को बड़ा confusion रहते है, students को लगते है, increase इधर जाना चाहिए और decrease इधर जाना चाहिए, जबकि ऐसा है, decrease in working capital funds को बढ़ाता है, और increase in working capital funds को घटाता है, कैसे इसको जा समझे, working capital ही हमने already सीख लिया, हमारी current assets और current liabilities का difference है, current assets के अंदर stock भी है, data भी bank balance भी है, तो हमें business में कुछ x amount invest करके रखना पड़ता है, smooth working के लिए, मान के चलता हूँ, वो x amount हमारा 1 lakh rupees है, हमें 1 lakh रुपिया invest करके रखना होता है, ऐजे working capital, अब working capital हो गई increase, अब हमें 1 lakh की बज़ाय working capital में रखना पड़ रहा है, 1,25,000, तो इसका मतलब क्या हुआ, 1 lakh की बज़ाय अगर 1 lakh पचे है, तो हमें business में new invest करने पड़ रहे है, 25,000, और अगर new investment होगी, तो हमारे funds जो है, वो decrease एक तरह से हो गया है, हमारे पास जो है, investment ज्यादा जैसे जैसे होगी, funds पे decreasing effect पड़ते हैं, अगर मैं इसको वैसे घटा क्या रखना पड़ रहे है, सिर्फ 80,000, इसके लब 20,000 के funds release हो गया है, और funds release होने का मतलब है, हमारे पास funds में increase हो जाएगा, जिसे हम कहीं और use कर पाएंगे, अगर यहां से 20,000 बचेंगे, तो किसी और जगह पर उसको इसको इस्तिमाल किया जा सकेगा, इसलिए decrease in working capital, always funds को increase करेगा, और increase in working capital, funds को decrease करेगा, clear है, इतनी बात है, नेक्स्ट अब, question number 2 करने वाले, similar है, question number 1 से, मत इसके इसके इंदर सोड़े रिजर्व है, थोड़ा सा इसके इसके इंदर tax का treatment आ गया, जो हमारे लिए जाना पेचाना है, cash flow statement में, जो treatment क्या वैसा ही treatment होगा, देखते है question की information, asset side के अंदर अगर आप देखें, सबसे पहले आपको goodwill नज़र आ रही है, जिसके अंदर value decrease हो गई है, पहले value 2018 में 1,15,000 थी, जो की अब घट कर 90,000 हो गई है, हमें already पता हुआ है, ये बात का पता है कि goodwill, कभी भी अगर decrease होती है, तो उसे write-off माना जाता है, उसे कभ की asset decrease होगे, किसी भी asset में होने वाला decrease, या तो add होता है, या तो pindle account की debit side में, अगर आप statement format बना रहे हैं, तो add करेंगे, और अगर आप इसे account के format में बना रहे हैं, तो debit side में reflect करेंगे, तो यहाँ पर लिखने वाले हैं, goodwill return of, adjusted pindle account की debit side में 25,000, next उसके बाद machinery आगे, machinery के अंदर हुई है, कमी, machine में कमी जो है, वो reasonable हुई है, हमें पता है, कमी के दो कारण है, depreciation भी हो सकता है, और sale भी हो सकता है, क्योंकि यह कमी बहुत reasonable है, accurate अगर आप calculate करेंगे, तो 15% है, मैं इसे depreciation मान रहा हूँ, और depreciation क्योंकि non cash item में, pindle account में जाएगी, और expense, सभी debit side में जाते है, तो यहाँ पर depreciation on machine, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, जिसकी value रहेगी, rupees 30,000, next उसके बाद land and building है, जिसके अंदर हो गया increase, increase होने का कारण होता है, asset को खरीदना, और क्योंकि asset को खरीदा गया है, application मन जाएगा, पैसे हमारे कम हो जाएंगे, credit side में, credit neighbor की application side बोढ़ना चीव मुझे, यहाँ पर लेखेंगे, purchase of land and building, जिसकी value है, 40,000, then उसके बिल सेबल, बिल सेबल, current asset है, जितने भी current asset हो, current liabilities है, वो schedule of change in working capital में adjust की जाएंगी, सबसे पहले नाम लिखते हैं, current assets का, और current assets में नाम आगया, सबसे पहले, bills receivable का, पहले इसमें balance है, 20,000, जो की अब increase होके हो गया है, यह 30,000, यह year यहाँ पर 2019 होना चाहिए, 10,000 का increase है, asset में increase होने पर increase नहीं डाला जाते है, then उसके बाद stock है, stock भी current asset है, पहले balance था 1,57,000, अब balance हो गया है, 3,09,000, current asset में increase हो है, पूरे 1,52,000 का, तो हम increase में डाल देंगे, cash भी schedule के अंदर याएगा, क्योंकि यह भी part of current asset है, cash, पहले balance था 10,000, अब हो गया है, 18,000, और 8,000 का increase फिर से हो गया, then इसमें आगया है, preliminary expenses, preliminary expenses non-cash nature होती है, और non-cash nature पीर्णल अकॉन में जाती है, 5,000 की asset decrease हो है, मतलब write-off हो है, और asset write-off होने पर debit से में डाली जाती है, पीर्णल अकॉन में, preliminary expenses, rupees 5,000, फिर उसके बाद अब liberty side चिड़ो हो गी है, सबसे पहले share capital, share capital finance से सीधा-सीधा जड़ा हो है, और इसमें हमारा पैसा बढ़ गया है, इसलिए source कहलाएगा, issue of shares, 1 lakh rupees, then debenture, यह भी finance है, और इसमें हमारा पैसा घट गया 50, यार इसलिए application में दिखाएंगे, redemption of debentures, rupees 50,000, then general reserve, हमारे profit पे impact डालता है, या तो profit को यह कम करता है, या तो profit को ज़्यादा करता है, जब भी कोई liability increase होती है, और अगर उसे profit and loss में reflect किया रहे है, तो उसे expense की तरह treat करना पड़ता है, asset decrease होती है, तब भी वो expense की तरह treat होती है, और debit से में जाती है, और liability increase जब होती है, तब भी वो expense की तरह treat होती है, क्योंकि जब कोई liability increase होती है, तो उसे हमारे profit पे negative impact पड़ता है, तो general reserve हमारा increase हो गया है, आप अगर ध्यान से याद करें, तो cash flow statement में भी जब हमारा कोई reserve increase होता था, तो हम उसे net profit में add करते थे, similar way में add करने का काम, क्योंकि यहाँ पे Pinder की debit set से होता है, आपकी liability में हुआ increase, हम कर देंगे इसे add, increase in general reserve, और यह यहाँ पे जो increase हो है, वो 30,000 का है, तो 30,000 यहाँ पे reflect कर देंगे, profit and loss से हमें net profit का पता चलेगा, credit set में यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले by balance BD, जिसकी value रहेगी रूपीज 72,000, और debit set में लिखेंगे to balance CD, जिसकी value हमारी रहेगी, रूपीज 98,000, नेक्स उसके बाद इसमें आ गया है creator, creator तो current liabilities है, इसलिए से यहाँ पे लिखेंगे, पहले हम अपनी statement में total के लिए थोगा सा space निकाल लेते हैं, total current assets का करेंगे, फिर second part शुरो हो जाएगा, जो की रहेगा current liabilities से related, इसमें सबसे पहले हमारे पास आ रहे है creditors, पहले creditors का amount था 55,000, जो की भो गया है 83,000, इसके बीच का difference, अगर 83,000-55,000 गया है तो 28,000 इंक्रीज हुए है, और जब हमारी current liabilities increase होते हैं, तो working capital decrease होती है, इसलिए इधर decrease वाले कॉलम में इसे डा देना, next उसके बाद अगला नाम इसमें आ गया है हमारा bills payable, ये भी current liabilities है, bills payable में पहले 20,000 बैलन्स था, अब घड़के 16,000 है, तो 4,000 क्योंकि liability decrease हुई है, हम working capital को increase कर देंगे, आखरी है tax, tax के बारे में हमने already सीख लिया है, dividend के बारे में सीख लिया है, cash flow statement के चेर्ट में, कि ये चीजें difference में deal नहीं की जाती, बलकि दोनों ही चीजों को statement में डाले जाते हैं, एक plus और एक minus, तो जो current year का tax है, उसकी payment हमें अगले साल करनी होगी, और current year के tax ने हमारे profit को decrease कर दिया होगा, इसलिए हम उसके अंदर वापस add करने की कोशी करेंगे, या फिर क्योंकि ये हमारे expense की तरह book किया होगा, तो अगर adjusted payment account बना रहे तो उसकी debit से में दिखा देंगे, provision for tax, current year की figure हमारी tax की है, 80,000, और last year का tax हमें paid करना होता है, paid करेंगे तो पैसा हमारा घटेगा, पैसा बढ़ाने के लिए sources और घटाने के लिए application को use करते हैं, इसलिए यहाँ पे लिखेंगे tax paid, last year का tax हमारा है 60,000, यह पूरा का पूरा concept cash flow statement में already discuss हो चुक है, इसलिए मैं दुबार से यहाँ पे उसे discuss नहीं कर रहा हूँ, तरीका बिल्गल वही है, एक plus और एक minus, जो कुछ भी debit set में यहाँ पे जा रहा है, वो plus के equivalent है, और जो कुछ भी credit set में यहाँ पे जाएगा, वो minus के equivalent है, चलिए, यह सारा काम करने के बाद, अब इसके total करना शुरू करते हैं, तो अगर cash, adjusted pinder का total करें, तो 25,000 है, फिर 30,000 है, फिर 5,000, 30,000, 80,000, और फिर 98,000, 2,68,000 यहाँ पे value आ गई है, उसमें से अगर 72,000 माइनस करते हैं, तो 1,96,000 हमार पास आ जाएगा, by funds from operation, और इसे हमने पता लगा है, balancing figure, जो funds from operation होते हैं, वो पैसे बढ़ाते हैं, इसलिए आपको source में भी दिखाना पड़ेगा, funds from operation, 1,96,000, अब हम working capital के total कर लेते हैं, तो पहले अगर 2,018 का total करें, 20,000, 1,57,000, 10,000, यह हो गया, 1,87,000, उधर 30,000, 30,000, उसके बाद है, इसमें 3,09,000, और उसके बाद फिर 18,000, 3,57,000, लैबर्टीज का total कर लेते हैं, total, जिसको बी नाम देते रहेगा, 75,000 तो यह हो गया, और 83 प्लस 16 अगर कर दें, तो 99,000 इधर हो गया, working capital की बात कर लेते हैं, working capital कैसे निकलेगी, working capital रहेगी हमारी A-, B, अगर आप current assets में से current liabilities को minus कर दें, तो working capital का पता चल जाएगा, और finally उसके बाद हम increase या decrease की बात कर पाएंगे, 1,87,000 में से 75,000 minus कर दें, तो यह हो गया, 1,12,000, उधर 357,000 में से मैनेस करें 99,000 तो हो गया है 258,000 साफ पता चलड़ा है कि हमारी working capital increase हो गया है कितनी increase हो गया है? difference निकाल लेते हैं difference निकाल लेते हैं 1,46,000 आ गया 2,58,000 से टैली हो गया है इसे बोलेंगे increase in working capital current year में हमारी capital ज्यादा हो गया है इसका मतलब working capital increase हो गया है same यह figure यहाँ से भी verify होनी चाहिए 10,000 प्लस 1,52,000 प्लस 8,000 प्लस 4,000 1,74,000 का increase है जबकि credit side में सिरफ 28,000 ही है decrease में 1,28,000 है तो 1,46,000 का difference से यहाँ पर आ गया है 1,74,000 यहाँ भी टैली हो गया है finally क्योंकि working capital increase हो गी है working capital increase का मतलब है ओ ज्यादा पैसा invest करना पड़ा है working capital में इसलिए application में दिखा जाएगा increase in working capital जो कि है 1,46,000 finally अब इसका total कर लेते हैं अगर application का total करें 40,000, 50,000, 60,000 1,46,000 यहाँ रहे 2,96,000 और यहाँ पर 1,00,000 और 1,96,000 रहे के फिर से हो गया 2,96,000 बोज साइट टोटल fund flow statement का टैली हो गया है question complete यहाँ जाएट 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 है